हेलो दोस्तों, Comic story adda पे आपका स्वागत है। तो आज मैं लेकर आई हूँ मनोज चित्र कथा से। कॉमिक का नाम है सेठ कूडामल। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए आप लोग कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब और हम बढ़ते हैं अपनी कॉमिक की तरफ। और ये देखिए, ये है हमारी इस कॉमिक का टाइटल और ये कॉमिक मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोगों में से ही किसी ने सजेस्ट की थी। तो चलिए देखते हैं आखिर इस कॉमिक में क्या है। फिलहाल ये कुछ इस टाइप का इसका टाइटल है। तो टाइम ना वेस्ट करिए भाई, कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब और अब बढ़ते हैं अपनी कॉमिक की तरफ। हम्म, सेठ कूडामल। बहुत समय पहले दिल्ली के पास एक गांव में कूडामल नाम का एक सेठ रहता था। काफी धन होते हुए भी वह बहुत कंजूस था। सेठानी भी उसी की तरह कंजूस थी। अच्छा, इस कॉमिक के लेखक हैं विमल चटर्जी और कला है जितेंद्र की। अरे रामू, केले के दो पैसे ज्यादा क्यों दिए? अब तुझे शाम के भोजन में एक रोटी कम मिलेगी। मालकिन, चार रोटियों में से एक कम कर दोगी तो भूखा मर जाऊंगा। फिर गलती क्यों करता है? नौकरी नहीं करनी तो नाक कान कटवा कर चला जा। बेचारा नौकर सर झुकाकर भीतर चला गया। नौकर के जाने के बाद सेठ जी हंसे और अपनी मूंछों पर ताव देते हुए बोले, देखा सेठानी, अपनी तरकीब से मैं इस नौकर को कैसे मुफ्त में काम करवा लेता हूँ। अरे जाओ, अगर मैं घर में ना रहूं तो सारे नौकर तुम्हारी आंखों में धूल झोंकते फिरें। सेठ कूडामल अभी अपनी पत्नी से बात ही कर रहे थे कि गणेश नाम का एक गरीब फटेहाल आदमी नौकरी की तलाश में सेठ जी के द्वार पर आया। जय राम जी की सेठ जी, भगवान आपका भला करें, कोई नौकरी मिलेगी? अरे नौकरी की क्या कमी है भैया, बस हमारी शर्त मंजूर करनी पड़ेगी। जल्दी बताइए सेठ जी, मैं बहुत गरीब और भूखा आदमी हूँ, भूख से तंग आ चुका हूँ। मुझे मेहनती आदमी चाहिए, रुपया पैसा दूंगा नहीं। दोनों समय चार चार रोटियों का एक एक रोटियों या एक एक पत्ता भर चावल मिलेगा। अच्छा, मुझे तो पेट भर भोजन भी नहीं मिलता, यहाँ दोनों समय चार चार रोटियां तो मिलेंगी। मुझे मंजूर है। अरे भैया, पहले पूरी शर्त तो सुन लो। अगर तू नाराज होकर या अपनी मर्जी से नौकरी छोड़ेगा तो अपने नाक कान कटवाने पड़ेंगे और मैं तुम्हें नौकरी से हटाऊंगा तो एक घड़ा भर कर अशरफिया दूंगा। मैं ऐसे काम ही क्यों करूंगा जो नौकरी छोड़कर जाना पड़े। ठीक है सेठ जी, मंजूर है। तो फिर आज से ही नौकरी पर आ जा भैया। अच्छी बात है सेठ जी। गणेश दिन भर सेठ जी के बताए हुए काम बड़ी मेहनत से करता और शाम को जब वह खाना लेने सेठानी के पास पहुंचता तो सेठानी एक एक तोले वजन की चार रोटियां उसके सामने रख देती। हे भगवान, कहाँ फंस गया ये? ये तो एक एक तोले वजन की रोटियां हैं और शर्त के अनुसार चार रोटियों से ज्यादा मांग भी नहीं सकता। यदि इस बात से नाराज होकर नौकरी छोड़ू छोड़ता हूँ तो नाक कान कटवाने पड़ेंगे। सेठ जी रोज ही गणेश से सख्त से सख्त काम देता। गणेश को दिन भर पूरा काम करना पड़ता और खाने के नाम पर वही चार पतली पतली सूखी रोटियां मिलती। इससे वह कमजोर हो गया, काफी कमजोर हो चुका है। अब यह मेरे काम का नहीं रहा, इससे छुटकारा पाने का कोई उपाय करना चाहिए।
एक दिन इस मटके द्वारा कुएँ से पानी भर कर ला, इस टंकी को शाम तक भर दे, यह टंकी नहीं भरी तो शाम को खाना नहीं मिलेगा। गणेश दौड़कर पानी लाने टंकी तक पहुँचते पहुँचते मटकी खाली हो जाती क्योंकि मटके में छेद थे। आखिर शाम तक गणेश तंग हो गया। उसने सेठ जी से छुट्टी मांगी। मेरे नाक कान काट लो सेठ जी, अब काम नहीं करूँगा। तेरी मर्ज़ी भैया अच्छा हुआ, भला से छुटकारा मिला। गणेश अपनी नाक कान कटवा कर घर पहुँचा तो उसे घर पर मंझला भाई सुरेश मिला। छोटा भाई महेश नौकरी की तलाश में बाहर गया था। जब सुरेश ने उसे उस हाल में देखा, अरे भैया, यह क्या हो गया? आपके नाक कान? छोटे भाई सुरेश, सब किस्मत के चक्कर है, क्या करेगा जानकर। थोड़े दिनों के बाद सुरेश भी नौकरी ढूँढने निकला। जब उसे काफ़ी तलाश के बाद भी कहीं नौकरी न मिली तो वह सेठ कूडामल के चक्कर में फंस गया और थोड़े दिनों बाद अपने नाक कान कटवा कर घर आया। इस बार छोटा भाई महेश भी घर पर था। अरे बड़े भैया की तरह तुम्हारे भी नाक कान गायब? दुर्घटना तो नहीं हो सकती। साफ़ साफ़ बताओ, बात क्या है? कुछ भी नहीं छुपाऊँगा भैया, सेठ कूडामल ने मेरे नाक कान काट लिए, वह बड़ा जालिम आदमी है। तुम उसके घर नौकरी करने मत जाना, बड़े भैया के नाक कान भी उसी ने काटे हैं। नहीं जाऊँगा, लेकिन पूरी कहानी तो सुनाओ। महेश ने सुरेश से सेठ कूडामल के बारे में सारी कहानी सुनकर उसे आश्वासन देते हुए कहा कि वह सेठ कूडामल के यहाँ नहीं जाएगा, मगर दिल ही दिल में सेठ कूडामल से बदला लेने का निश्चय कर चुका था। थोड़े दिनों बाद उसने अपने भाइयों से कहा, भैया ऐसे गुजारा नहीं चलेगा, मैं नौकरी ढूँढने जा रहा हूँ। ठीक है जाओ, लेकिन कूडामल के यहाँ मत जाना। आप निश्चिंत रहिए, वहाँ नहीं जाऊँगा। सेठ कूडामल के यहाँ पहुँच गया। जैसे ही सेठ उसके उसने नौकरी करने की इच्छा ज़ाहिर की, सेठ ने अपनी शर्तें दोहरा दी। आपकी सभी शर्तें मंजूर हैं सेठ जी, मगर मेरी भी एक शर्त है। वह क्या भला, जल्दी बोल। यदि आप मुझे नौकरी से निकालोगे तो एक की जगह दो मटके अशर्फियाँ देनी पड़ेंगी। अच्छा, और अपने नाक कान भी कटवाने पड़ेंगे। बड़ा होशियार बन रहा है, ऐसी नौबत कहाँ से आएगी। ठीक है भैया, मुझे मंजूर है। महेश शाम तक सेठ के खेत में जी तोड़कर मेहनत करता रहा और शाम हुई तो उसने केले का एक बड़ा सा पत्ता तोड़ लिया। पत्ता लेकर वह सेठानी के पास पहुँचा। सेठानी जी, मैं रोटी नहीं खाऊँगा, मुझे चावल चाहिए। ठीक है, एक पत्ता ले आओ। महेश ने पीठ पीठ पीछे जो छुपाया था पत्ता उसे आगे रख दिया। इस पत्ते को चावल से भर दीजिए। अरे इतना बड़ा पत्ता! सेठानी जी, मालिक ने शर्त में यह नहीं कहा था कि पत्ता छोटा होना चाहिए या बड़ा। सेठानी ने चुपचाप पत्ते को चावल से भर दिया। कुछ दिन बीत गए। दोनों समय महेश को ढेर सारा चावल देते देते सेठ सेठानी तंग आ गए। अरे ये बावला तो हमारे सर पर सवार हो गया है। हम्म, अब इसे भगा देने में ही ठीक रहेगा। अगले दिन सेठ ने पुराना तरीका अपनाते हुए उसे छेदों वाला मटका ला दिया और पानी की टंकी भरने के लिए कहा। साथ ही उसने चेतावनी दी, यदि टंकी नहीं भरी तो शाम को खाना नहीं मिलेगा। लेकिन महेश ने योजना अनुसार मटका तोड़ दिया। ये मटका फूट गया। ठीक है, ये दूसरा मटका ले।
सेठ ने उसे एक एक करके पाँच मटके दिए, मगर फिसलने का अभिनय करते हुए उन सभी को फोड़ता गया। ओह, यह भी फूट गया। जब तक इसे साबुत मटका नहीं दूँगा, यह ऐसे ही करता रहेगा। अतः सेठ ने अंत में उसे एक साबुत मटका दे दिया। वह मटका लेकर महेश पानी भरने चला गया। हाँ अब बात बनी। आखिर सेठ ने महेश से हार मान ली और उसे तंग करने वाला काम बंद कर दिया। मगर महेश तो निश्चय करके घर से चला था कि सेठ की अक्ल ठिकाने लगा कर ही रहेगा। एक दिन सेठ ने उसे कहा, अरे भैया महेश, जा इन भेड़ों को नदी पर पानी पिला ला। जो हुक्म मालिक। आज दिखाऊँगा सेठ को अपनी बुद्धि का चमत्कार। नदी आ गई तो भेड़े पानी पीने लगी। नदी में मेढक टर रहे, टर्रा रहे थे। उन्हें देखकर महेश को एक उपाय सूझा। उसने तुरंत एक भेड़ को पकड़कर ज़मीन पर लिटा दिया और फिर उसके चारों पांव बांधकर उसे ऊपर उठाया और नदी में फेंक दिया। इसी तरह उसने सेठ की तीन भेड़ें फेंक दी। इसके बाद शेष भेड़ों को लेकर महेश घर पहुँचा। अरे, इसमें तो तीन भेड़ें कम हैं भैया। क्या बताऊँ सेठ जी, मैंने सोचा टर टर करते हुए मेढक शायद भूखे हैं, अतः तीन भेड़ें उन्हें खाने को दे दी। सेठ को बड़ा गुस्सा आया, मगर वह सर पीट कर रह गया। यदि इसे निकालूँगा तो मेरा बहुत बुरा हो जाएगा। कुछ दिन बाद सेठ जी से दुकान पर जाकर कहो, शाम को आते समय सब्ज़ी लेते आए। अभी गया मालिकिन। सेठ जी की दुकान पर पहुंचकर महेश ज़ोर से चिल्लाया, सेठ जी, सेठानी ने कहा है शाम को सब्ज़ी लेकर ज़रूर आना। सेठ जी अपने मुनीम के साथ हिसाब मिलाने में व्यस्त थे, अतः वे जलाए हुए बोले, सेठानी जी गई भाड़ में, जा कह दे सेठानी से मर गए सेठ जी। अच्छा, सब्ज़ी गई भाड़ में। महेश घर पहुंचकर चिल्लाया, सब्ज़ी गई भाड़ में, सेठ जी मर गए। यह सुनकर सेठानी रोने लगी। उनके रोने की आवाज़ सुनकर आस पड़ोस के लोग इकट्ठे हो गए। क्या हुआ सेठानी जी? अब इस सेठ जी इस दुनिया में नहीं रहे। लेकिन सेठ जी कल तक तो अच्छे भले थे। क्या कहूँ भैया, सुबह जब दुकान गए थे तब भी अच्छे भले गए थे, लेकिन अब। उसी समय सेठ जी दुकान से लौटे। उन्हें ज़िंदा देखकर मोहल्ले के लोग आश्चर्य में पड़ गए। सेठानी भी आश्चर्य में पड़ गईं। उसने तुरंत सारी बात सेठ को बताई। सारी बात सुनकर सेठ कूडामल सन्न हो गए और लोगों से माफ़ी मांगने लगे। आप लोग घर जाइए, मेरे नौकर की गलतफहमी के कारण आप लोगों को कष्ट हुआ, उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ। आश्चर्य है। लोगों के जाने के बाद सेठ जी ने माथा पीट लिया। इच्छा तो हो रही है महेश को जूते मारकर नौकरी से निकाल दूँ, लेकिन फिर मुझे ही हर्जाना देने के साथ साथ अपने नाक कान भी देने पड़ेंगे। उधर महेश अपने करतूत पर प्रसन्न हो रहा था। इस दुष्ट से अभी मुझे और बदले लेने हैं। एक दिन सेठ ने अपनी दुकान पर महेश को पैसे दिए। जा, चूल्हा जलाने के लिए रास्ते में लकड़ी का गट्टर खरीद लेना और घर पहुँचा देना। जो आ गया सेठ जी। सेठानी जी उस समय चूल्हा फूक रही थी जब महेश लकड़ी का गट्टर सर पर लिए घर पहुँचा। सेठानी जी, लकड़ियों लकड़ियाँ ले आया हूँ, कहाँ रखूँ? चिल्ला क्यों रहा है? क्या इन्हें रखने के लिए तुझे कोई जगह नहीं दिखाई देती? रख दे मेरे सर पर। महेश ने आओ देखा ना ताओ, लकड़ियों का गट्टर सेठानी के सर पर दे पटका। एक चीख मारकर सेठानी तो वहीं ढेर हो गई।
सेठानी, सेठ जी घर आए तो उन्हें मरी हुई सेठानी को देखा। अरे भैया, सेठानी जी कैसे मर गई? मैंने सेठानी जी की आज्ञा का पालन करते हुए गट्ठर इनके सर पर पटक दिया। महेश की सारी बात सुनकर सेठ जी परेशान हो उठे। ओह, ये मूर्ख तो इस तरह किसी दिन मेरी जान भी ले लेगा। इससे छुटकारा पा लेना ही अच्छा होगा। ना जाने इस जान देने से तो अच्छा है नाक कान ही कटवा लूँ। तो अभी काट ले मेरे नाक कान और छुट्टी कर, और दो घड़े अशरफियाँ भी। और सेठ जी ने अशरफियाँ देते हुए निश्चय किया, अब भविष्य में किसी भी नौकर को तंग नहीं करूँगा। महेश खुशी खुशी अशरफियाँ लेकर अपने घर लौट गया। <laughs> अच्छी चतुराई दिखाई महेश ने। इसकी एक और नेक्स्ट कॉमिक है जिसका नाम है चालाक किसान मूर्ख शैतान। एक बार एक किसान की भेंट एक शैतान से हो गई। वे दोनों आपस में अच्छे दोस्त बन गए। वाह किसान भैया, खूब मिले हम दोनों, हमारी जोड़ी कोई लाभ का काम क्यों ना करे। जरूर जरूर शैतान भाई, मैं सोचता हूँ क्यों ना हम खेती करें, किसी की गुलामी भी नहीं और लाभ का लाभ। तुम्हारा सुझाव मुझे पसंद आ गया, बताओ हमें क्या करना होगा? सो तो बता दूँगा, लेकिन मैं ठहरा गरीब किसान, दूसरों का खेत जोतते हुए जीवन काट दिए। खेती के ठेके की जमीन का पैसा देने के लिए मेरे पास पैसे नहीं है। हम्म, हमें, अरे हम हैं तो क्या गम है किसान भैया, किसी राह चलते की गिरी हुई पोटली कल ही सड़क पर मिली है, इसमें काफी रुपए हैं। यह तुम जानो, मैं तो खेती की जमीन ढूंढ दूँगा। कुछ दिन बाद किसान ने खेती के लायक उपजाऊ जमीन ढूंढ ली और शैतान को भी दिखा दी, यह जमीन अच्छी है। जमीन तो मिल गई शैतान भाई, साल भर का ठेके का पैसा भी दे दिया है, अब बताओ इसमें क्या उगाएँ? भाई तुम ठहरे किसान, तुम ही बताओ इस जमीन में क्या बोया जाए। मेरी सलाह मानो तो मक्का बो दें, ठीक ठीक लाभ हो जाएगा। एकदम सच्ची बात कही तुमने किसान भैया, मान गए उस्ताद तुम्हारे दिमाग को। दोनों मिलकर खेत जोता और मक्का बोई। दिन सप्ताह और महीने गुजरे, मक्के की फसल धीरे धीरे बड़ी हो गई, लहराने लगी। किसान और शैतान फसल की चोरी रोकने के लिए बड़ी मेहनत से खेती की रखवाली करने लगे। एक दिन ऐसा भी आया जब मक्का पक गई। देखो मित्र, हमारी मेहनत सफल हुई, पकी हुई फसल काटने की तैयारी करो, क्यों ना इसे बांट लें? क्यों नहीं बड़े भाई, इस मामले में प्रेरणा तुम्हारी थी, इसीलिए मैं तुम्हें छूट दे रहा हूँ, अपनी मर्जी से जो हिस्सा बढ़िया लगे ले लो। शैतान ने मक्के के खेतों को अपनी भरपूर निगाहों से देखा। नीचे ढेर सारे डंठल और पत्तियाँ थीं, ऊपर मक्का की बालें। वह अपने लाभ की बातें सोचने लगा। यदि मैं ऊपर का हिस्सा लूँगा तो बहुत कम होगा। लगता है शैतान लालच में पड़ गया। शैतान ने प्रकट शैतान ने प्रकट में बड़ी कोमलता दिखाई। मेरे प्यारे दोस्त, फ़सल के दो हिस्से हैं, एक ऊपर और दूसरा नीचे। कोई भी हिस्सा ले लेने पर मुझे कोई अंतर नहीं पड़ेगा, मैं नीचे का हिस्सा ले लेता हूँ। क्या तुम सचमुच खुश हो? तुम्हें कोई अंतर नहीं पड़ेगा? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। फिर ठीक है, मैं ऊपर का हिस्सा ले लूँगा। किसान खेत में गया और सारे भुट्टे तोड़ लिए और डंठल शैतान के लिए रहने दिए। शैतान अपनी कुल्हाड़ी उठाकर मक्के के डंठल काटने लगा। वह अपनी चतुराई पर प्रसन्न हो रहा था। वह मूर्ख था, सिर्फ़ पाँच छह बोरे भुट्टों में संतुष्ट हो गया। अब तो सारी फ़सल मेरे कब्जे में है। उधर किसान ने भुट्टों से दाने अलग किए तो सारी मक्का सिर्फ़ एक बोरे में आ गई। गधे पर मक्का की बोरी लाद कर किसान बाज़ार गया। एक ही बोरे के अच्छे पैसे उसे प्राप्त हो गए। ये लो भैया, पूरे दिन, पूरे गिन लो, दो सौ रुपए हैं। शैतान पाँच गधों पर डंठल और पत्तियाँ लाद कर ले गया, मगर बाज़ार में उसे कोई भी महँगा खरीदार नहीं मिला। अंत में उसे चंद सिक्कों में ही संतुष्ट होना पड़ा। एक एक रुपए के पाँच खनखनाते सिक्के दूँगा, यदि कहीं नहीं बिके तो यहाँ पटक जाना। घर पहुँचने पर शैतान ने किसान पर गुस्सा निकाला। मैं तुम्हें सीधा साधा समझता था, मगर तुम तो गुरु घंटाल निकले, खेती का सारा लाभ खुद हड़प लिया। बेकार में लाल पीले हो रहे हो शैतान भाई, खुद अपनी मर्ज़ी से तुमने हिस्सा लिया था। तुम्हारी वजह से मेरी मेहनत और कमाई डूब गई। दुखी मत हो शैतान भाई, हम एक बार फिर मिलकर खेती करेंगे। इस बार पुनः तुम अपनी मर्ज़ी से हिस्सा लेना, मुझे घाटा होगा तो सहन कर लूँगा। शैतान राज़ी हो गया। अगली दफ़ा सतर्क रहूँगा। यह किसान तो पूरा धूर्त मालूम होता है। मगर शैतान मूर्ख था, उसने फिर अपने दिमाग को तकलीफ़ नहीं दी और किसान की सलाह ले ली। बताओ अब क्या करें? मेरे ख्याल से इस बार गाजर बोनी चाहिए, फिर जैसा तुम ठीक समझो। ठीक है, गाजर उगाओ, मुझे क्या अंतर पड़ता है, लेकिन मैं तुम्हें चालाकी नहीं करने दूँगा। अरे शैतान भाई, क्या नाराज़ होते हो? मेरी तो ईश्वर से दुआ है कि तुम बहुत चालाक बनो। अरे हाँ, कहाँ ईश्वर का नाम ले दिया, दत्त। समय बीतने पर गाजर की फ़सल भी तैयार हो गई। फ़सल देखकर शैतान के मन में फिर तरह के विचार आने लगे। पिछले वर्ष मैंने फ़सल के नीचे का हिस्सा लिया तो घाटा उठाया, इस वर्ष मैं ऊपर का हिस्सा लूँगा। क्या सोच रहे हो दोस्त, फ़सल तो तैयार हो गई है। मैं सोच रहा हूँ बंटवारे के बारे में, इस बार ऊपर का हिस्सा मैं लूँगा। और अच्छी तरह सोच लो। सोच लिया। तब ठीक है, जल्दी से हंसिया लेकर आओ और अपना हिस्सा काट लो। शैतान ने गाजर के ऊपर लगी सारी पत्तियाँ काट ली। बाद में किसान ने ज़मीन खोदकर सारी गाजरें निकाल ली, अपनी गाजरें धोई और उन्हें बोरी में भरकर गधे पर लादकर बाज़ार की ओर चल दिया। शैतान भी पत्तियों के गट्ठर बांधे और गधे पर लादकर बाज़ार की ओर चल दिया। हम्म, इस बार मुझे काफ़ी मुनाफा होगा। हाँ, बड़ा चालाक समझता था किसान अपने आप को। अब देखता हूँ कैसे मुझसे अधिक मुनाफा होता है। किसान की गाजरें अच्छे दामों में बिक गईं। वह रुपया अंटी में बांधकर घर वापस आ गया।
शैतान अपने गधों को शाम तक बाज़ार में घुमाता रहा, तब कहीं जाकर उसे एक ग्राहक मिला। इससे अधिक पैसे नहीं दे सकता। ठीक है। शैतान थका हुआ था, उसने कम दाम पर ही पत्तियाँ बेच दी। शैतान पत्तियाँ बेचकर थका हारा झुंझलाता हुआ शाम को घर लौटा। उसने रास्ते में किसान देखा। शैतान ने उसे आवाज़ दी, अरे सुनो, तुम बहुत बड़े धोखेबाज और ठग निकले। तुम्हारे कारण मुझे फिर चंद सिक्के ही मिले। शैतान की मूर्खतापूर्ण बातों का किसान पर कोई जवाब नहीं दिया था। लौटते हुए किसान को अचानक ही एक पेड़ के नीचे दो चमकते हुए गड्ढे दिखाई दिए। पास जाकर उसने देखा कि दोनों गड्ढे में सोने की मोहरें भरी हुई थीं। शैतान भी पास आ गया और आश्चर्य से उन मोहरों को देख रहा था। अब झगड़ा खत्म कर देते हैं शैतान भाई, देखो एक घड़ा तुम ले लो और एक मैं। नहीं नहीं, दो बार तुम मुझे बेवकूफ़ बना चुके हो, अब सोने के घड़े पर भी हाथ साफ़ करना चाहते हो। पता नहीं क्यों तुम मुझे गलतफहमी हो जाती है। दोस्तों चलो तुम्हारा तुम ही समझाओ, जैसा कहोगे वैसा कर लेंगे। अच्छा ए हम एक दूसरे की सवारी करते हुए गाना गाएँगे, जो अधिक समय सुनाएगा वही सोने के दोनों घड़े ले लेगा। और किसान ने मंजूर, किसान के मंजूर है कहते ही शैतान उसके कंधे पर चढ़ गया। किसान भी शर्त के मुताबिक दौड़ने लगा। शैतान गीत गाने लगा, इस बार मैं जीतूँगा और घड़े मेरे होंगे, खूब ठहाके लगाकर जब तुम हारोगे। हो हो हो। तीन दिन तक, तीन दिन और तीन रात शैतान ने गाने गाए और चौथे दिन मैं जितना गा चुका हूँ इससे ज़्यादा किसान क्या गाएगा। मैं इससे अधिक गाना नहीं जानता दोस्त, अब सवारी करने में तुम्हारी बारी है। अच्छा, अब किसान शैतान के कंधे पर चढ़ गया और गाना गाने लगा, आहा ओहो आहा ओहो, हे आ आ मेरे प्यारे तू आजा। किसान सात दिन तक शैतान के कंधों पर चढ़ा रहा और आठवें दिन, प्यारे भैया क्या तुम थके नहीं? अब भी मेरे पास महीने भर लायक गीत हैं। क्या? शैतान ने बड़ा आश्चर्य हुआ। अब उसे किसान से डर भी महसूस हुआ और झट किसान को अपने कंधे से उतार कर भाग खड़ा हुआ। अरे सुनो तो भैया, सोने के दोनों घड़े तुम ही ले लो, तुम्हारी मेरी दोस्ती खत्म। <laughs> बेचारा शैतान। इसकी एक और कॉमिक है, लंबू तिगड़ तिगड़मबाज, लंबू तिगड़मबाज। किसी गाँव में एक दुबला पतला और लंबा सा लड़का रहता था, इसलिए उसकी माँ ने उसका नाम लंबू रख दिया था। वह कोई कामकाज नहीं करता और सारे दिन खटिया पर पड़े पड़े खर्राटा भरता रहता था। अरे अब उठ भी जा आलसी राम, काम का न काज का, दुश्मन अनाज का। क्या करूँ माँ, मुझे कोई नौकरी ही नहीं देता। यदि कोई मुझे पाँच रुपए महीने पर भी रख ले तो हज़ारों रुपए बना लूँ। लंबू जब अपनी माँ से यह बात कह रहा था, उस समय उस क्षेत्र का राजा वेश बदल कर झोपड़ी के बाहर लंबू की बात सुन रहा था। लंबू को इस बात का पता ही नहीं था। दूसरे दिन राजा ने उसे पकड़ मंगवाया। क्या नाम है तुम्हारा? हुजूर, मेरा नाम लंबू है। क्या तुम अपनी माँ से कह रहे थे कि कोई तुम्हें पाँच रुपए महीने पर भी रख ले तो तुम हज़ारों के वारे न्यारे कर सकते हो? हाँ महाराज। यदि तुमने ऐसा करके नहीं दिखाया तो तुम्हारे गले में घंटा बाँध पिंजरे में बंद कर तुम्हें चौराहे पर रख दिया जाएगा। मुझे मंजूर है महाराज। राजा ने लंबू को अपने अस्तबल में भेज दिया और उसका काम था घोड़ों को दिए जाने वाले दाने पानी की देखभाल करना। उस अस्तबल में दो हज़ार घोड़े थे। हर घोड़े की देखभाल एक सही कर, एक सही करता था। लेकिन लंबू तिगड़मबाज काम करने के बजाय अस्तबल में चारपाई डालकर सो गया। उनतीस दिन तक लंबू आराम करता रहा। तीसवें दिन वह उठा और कॉपी पेंसिल लेकर घोड़े के पास जाकर उसकी लीद सूंघता और अपनी कॉपी में कुछ लिखता जाता। यह देखकर सभी सईस उसके पास आ पहुँचे। यह आप क्या कर रहे हैं हुजूर? तुम सब नौकरी से निकाले जाओगे, घोड़ों की सूखी घास खिलाते हो और चने बाज़ार में बेचाते हो। लंबू की बात सुनकर सभी घबरा उठे। हाय, अब क्या होगा? अरे बाप रे, हाय। लेकिन घबराओ नहीं, तुम लोगों की नौकरियाँ बच सकती हैं, यदि कुछ हिस्सा मुझे भी मिले तो। अपनी नौकरी बचाने के लिए सबने एक एक रुपया रिश्वत के रूप में लंबू को दे दिया। पहली तारीख को लंबू अपना वेतन लेने दरबार में गया। क्या तुमने हज़ारों के वारे न्यारे किए? हाँ महाराज, यह लीजिए केवल एक माह की कमाई। राजा सारा किस्सा सुनकर हैरान रह गया, फिर सोचते हुए बोला, ठीक है, तुम यह रुपया खजाने में जमा करवा दो और अपना वेतन पाँच रुपए खजांची से ले लो, जो आज्ञा महाराज। और सुनो, इस बार तुम हमारे महल की छत पर बैठकर तारे गिनोगे। ठीक है, जाओ। वाह हुजूर, आपने तो मेरे दिल की बात कह दी, यह कार्य तो केवल मैं ही कर सकता हूँ। लंबू लौट गया। अब देखूँगा कैसे हज़ारों के वारे न्यारे करता है। लंबू ने एक रजिस्टर ले लिया और अपनी चारपाई महल की छत पर डलवा ली। वहाँ भी वह दिन भर खर्राटे मरता रहा और रात में तारों की ओर देखकर खुश होता रहा। काम धंधा क्या करना, अपने तो मज़े ही मज़े हैं। अब 28 दिन मौज मस्ती में बीत गए तो लंबू की चिंता हुई। तभी उसकी दृष्टि ऊँची ऊँची इमारतों पर पड़ी। यह ऊँची ऊँची इमारतें, वाह लंबू, बन गया तेरा काम, इस माँ की कमाई इन्हीं इमारतों से होगी। और अगले दिन लंबू शहर में ऊँची ऊँची इमारतों के मालिक के पास पहुँचा। किसके हुक्म से पाँच पाँच मंजिल के भवन बनवाए तुम लोगों ने? हमसे क्या भूल हुई हुजूर? राजा के हुक्म से हम तारों का हिसाब रखते हैं। तुम्हारी इमारतों के कारण हमें पीछे के तारे दिखाई नहीं देते। क्या हम आपका मतलब नहीं समझे हुजूर? हुजूर, हमारी इमारतें गिर गईं तो हम लाखों का नुकसान हो जाएगा, हम बेघर हो जाएँगे। हमारे हुक्म से तुम्हारी इमारतें गिरा दी जाएँगी। अरे तारे गिनना ज़रूरी है, यदि तुम्हारी इमारतें बच भी गईं तो इसमें हमारा क्या लाभ? आपका फ़ायदा तो हो ज, भी हो जाएगा हुजूर। यह लीजिए पाँच हज़ार रुपए, हम सबकी तरफ़ से दस दस रुपए का नजराना। तुम लोगों ने मुझे धर्म संकट में डाल दिया। खैर समझाऊँगा किसी तरह महाराज को। पहली तारीख को लंबू तिगड़म अपना वेतन लेने दरबार गया और महाराज को पाँच हज़ार थैली सौंपते हुए सारा किस्सा कह सुनाया। ये लीजिए पाँच हज़ार की थैली। आश्चर्य है, यह लड़का तो बड़ा ही चालाक निकला।
इस बार ऐसा काम सौंपना चाहिए कि जिससे कोई रुपया ना गिन सके। थोड़े सोच विचार के बाद राजा बोला, ठीक है, अब तुम समुद्र के किनारे चले जाओ, वहाँ जाकर लहरों की गिनती करो, फिर देखूँ मैं तुम्हारी चतुराई। जो आ गया महाराज। लंबू ने अपना रजिस्टर संभाला और चारपाई लेकर समुद्र किनारे डट गया। बीस दिन बीत गए, लेकिन लंबू को वहाँ पर कुछ परिंदों और जानवरों के अलावा कुछ नज़र नहीं आया। लंबू चिंतित रहने लगा, इस बार मारे जाओगे बेटा लंबू। लेकिन ठीक महीने के आखिरी दिन लंबू में तम लंबू को कुछ जहाज़ आते हुए दिखाई दिए। वे जहाज़ कुछ सौदागर के थे। अरे जहाज़, वाह लंबू, बन गया काम इस माह की कमाई के लिए। जब जहाज़ के निकट पहुँचे, ठहरो ठहरो, अपने जहाज़ किनारे पर नहीं लाना, अगर लहरें गिनने से जरा भी गड़बड़ हुई तो तुम्हारे जहाज़ जब्त कर लिए जाएँगे। अपने जहाज़ किनारे से दूर खड़े कर जहाज़ों के मालिक घबराए हुए लंबू के पास आए। अगर रात को हमारे जहाज़ समुद्र के बीच ही रहे तो लुट जाएँगे। सुना है यहाँ समुद्री डाकुओं का बहुत आतंक फैला हुआ है, कृपया हमें जहाज़ किनारे पर लाने दीजिए। लेकिन हमारी भी मजबूरी है, महाराज के हुक्म से हमें पूरे मास की लहरों का लेखा जोखा उन्हें देना है। यदि कुछ लहरें गिनने में कम ज़्यादा भी हो हो गई तो महाराज को क्या फ़र्क पड़ेगा, और आप जितनी लहरें कम गिने उतना ही रुपए ले लीजिए। लीजिए पूरे दस हज़ार रुपए हम लोगों की तरफ़ से। लाओ भाई, मुझे भी आप लोगों से हमदर्दी थी, लेकिन महाराज का आदेश मानना भी ज़रूरी है ना। और पहली तारीख को जब दरबार लगा तो लंबू ने राजा की ओर दस हज़ार की थैली बढ़ाते हुए सारी कहानी गर्व से सुनाते हुए कहा, ये रुपए मैंने चतुराई से बनाया है महाराज, चतुराई से नहीं बेईमानी से। तो तुम बेईमान हो, तुमने घूसखोरी और भ्रष्टाचारी की है, तुम्हें न कानून माफ़ कर सकता है और ना ही हम। महाराज, ये कैसा इनाम है? हज़ारों के बारे न्यारे करके मैं तो समझता था कि मुझे कोई उच्च पद मिलेगा। किसी भी भ्रष्टाचारी और घूसखोर को बड़ा ओहदा नहीं, केवल सजा मिलती है। तुम भी सजा के लिए तैयार हो जाओ। सजा? मारे गए बेटा लंबू, लेकिन तुमने हमसे कुछ भी छिपाया नहीं, इसलिए हम तुम्हें छोटी सजा देते हैं। सैनिकों, इसको बीस कोड़े लगाओ। बीस कोड़े? क्षमा महाराज। कसम खाओ कि आज के बाद ईमानदारी व घूसखोरी के रुपए नहीं कमाओगे, बल्कि मेहनत व ईमानदारी से पैसा कमाओगे। महाराज, मैं तौबा करता हूँ, आज के बाद मैं कभी कोई गलत काम नहीं करूँगा। लंबू के कसम खाने पर राजा ने उसे दरबार में नौकर रख लिया और लंबू ईमानदारी के रास्ते चल पड़ा।
और अब हमारी ये कॉमिक हो चुकी है दी एंड। तो बताइए आपको ये कॉमिक कैसी लगी। फ़िलहाल मुझे सच में जिसने कमेंट किया था वो कमेंट मेरा खो गया है, लेकिन आप अगर इस कॉमिक को पढ़ रहे हैं तो आप मुझे ज़रूर इस कॉमिक पर कमेंट करके बताइए कि आपको ये कॉमिक कैसी लगी मेरी वॉइस में। और मिलती हूँ मैं नेक्स्ट कॉमिक में, लेकिन जाने से पहले आप लोग भी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। और अगर आपको भी कोई अच्छी सी कॉमिक का नाम पता है तो मुझे ज़रूर सजेस्ट कीजिएगा। Thank you.